हेलो फ्रेंड, मैं हैदर और आज आपके सामने लेके आया हूँ बहुत ही स्पेशल रेसिपी तंदूरी गोभी टिक्का। तो आज हम बताएंगे आप अपने घर, होटल, रेस्टोरेंट में बहुत ही आसान तरीके से तंदूरी गोभी टिक्का कैसे बना सकते हैं। तो सर्दियों का मौसम है तो गोभी मार्केट में बहुत मिल रही, सबके घर में गोभी आ रही। तो आप एक बार मेरे तरीके से गोभी टिक्का बना के देखें, बहुत ही बेहतरीन टेस्ट आएगा और बहुत ही अच्छा लगेगा खाने में। तो आपने क्या करना है, वीडियो को पूरा देखना है बिना स्किप किए। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो तंदूरी गोभी टिक्का बनाने के लिए सबसे पहले आपने ले लेना है फूल गोभी। तो हमने लिया है एक पीस फूल गोभी। तो अब आपने क्या करना है, इसको बड़े बड़े पीस में कट कर लेना है। तो जैसे हम कट कर रहे हैं, आपने बिल्कुल इसी तरीके से कट करके निकाल लेना है गोभी को। बिल्कुल आराम से आपने निकालना है, जल्दीबाजी नहीं करना है। एक एक करके आपने कट निकाल लेना है, गोभी का कट्स निकाल लेना। अब आपने क्या करना है, इसको बीस से दो करना है, एक का दो करना है। ज़्यादा आपने बड़ा नहीं रखना है, ना ही ज़्यादा आपने छोटा रखना है। अगर आप ज़्यादा छोटा रखेंगे तो आपका गोभी गल जाएगा, सरिया में आपके लगेगा नहीं बढ़िया तरीके से। अगर आप ज़्यादा बड़ा भी रखेंगे तो आपका गोभी अच्छे तरीके से पकेगा नहीं, टेस्टी नहीं होएगा खाने में। तो आपने आपने क्या करना है, एक एक करके सारा कट कर लेना है। इसी तरीके से हमने कट कर लिया है। अब आपने इसको बॉल में निकाल लेना है। इसे आप इसको धुल भी सकते हैं, वॉश कर सकते हैं बढ़िया तरीके से। तो हमने चढ़ा रखा है पानी बॉयल करने के लिए, तो हमारा पानी बॉयल हो गया है। हमने गोभी को धुल लिया था अच्छे तरीके से। अब इसमें हम गोभी को सारी डाल देंगे। गोभी डालने के बाद आपने इसमें ऐड करना है हाफ टेबल स्पून नमक यानी सॉल्ट, साथ में टू पिंच आपने इसमें टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी पाउडर डाल देना है, इससे कलर आ जाएगा। अब आपने इसको तीन से चार मिनट बॉयल करना है। आपने ज़्यादा गोभी को बॉयल नहीं करना, बाकी काम हम रोस्ट करेंगे तब हो जाएगा। जो बचा कुचा असर रहेगा गोभी का वो रोस्ट करने में पक जाएगा, आपने ज़्यादा बॉयल नहीं करना है। अब आपने क्या करना है, एक स्टेनर में इसको छान लेना है। आप या छन्नी में भी घर में अगर बना रहे हैं तो छन्नी में भी आप इसको छान सकते हैं। अब इसको रखना है, गोभी को ठंडी होने देना है। साथ में आप मसाला बना लें। तो टू टेबल स्पून हम इसमें ऐड कर रहे हैं हैंकट, साथ में हमने ऐड किया half table spoon ginger garlic का पेस्ट, हाफ टेबल स्पून हमने ऐड किया है ग्रीन चिल्ली का पेस्ट, साथ में हम ऐड कर रहे हैं two pinch black salt, two pinch हम इसमें ऐड कर रहे हैं व्हाइट सॉल्ट, साथ में हाफ टेबल स्पून हमने ऐड किया चाट मसाला, साथ में हमने ऐड किया है हाफ टेबल स्पून जीरा पाउडर, टू पिंच आपने ऐड करना है रेड चिल्ली पाउडर और हाफ टेबल स्पून आपने ऐड करना है कश्मीरी देगी मिर्च कलर के लिए, साथ में टू पिंच आपने ऐड करना है कस्तूरी मेथी, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, तो आपने कस्तूरी मेथी ज़रूर डालना है। तो टू पिंच आपने इसमें ऐड कर देना है कुटा हुआ मसाला जो हमने पहले से बना के रखा हुआ गरम मसाला हमने ऐड कर दिया है। एक पीस आपने लेमन जूस ऐड करना है और एक टेबल स्पून आपने ऐड करना है मस्टर्ड ऑयल। ये सब डालने के बाद आपने बढ़िया तरीके से मिला लेना है। अगर आप घर में बनाना चाह रहे हैं तो आपने क्या करना है, एक से डेढ़ टेबल स्पून आपने इसमें ऐड करना है भुना हुआ बेसन या नॉर्मल बेसन भी आप इसमें डाल सकते हैं। इससे क्या होएगा, आपकी मसाले में जब आप गोभी लगाएंगे तो आपकी बैंडिंग बढ़िया तरीके से घर पे अगर आप बनाएंगे तवे पे या आप फ्राई भी कर सकते हैं, तो इसमें कॉर्नफ्लावर और बेसन डाल के आप इसको फ्राई भी कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है, एक एक करके बढ़िया तरीके से गोभी में मसाला लगा लेना है। तो हम इसको सरिया में लगाएंगे। तो आपने सरिया में कैसे लगाना है वो भी बहुत ही आराम आराम से लगाना है। कैसे लगाना है अभी हम आपको वीडियो में दिखाएंगे। सबसे पहले आपने गोभी को मसाले में मिला लेना है बढ़िया तरीके से। आप इसको रख भी सकते हैं आधा घंटे के लिए, पंद्रह मिनट के लिए, बट हम इसको डायरेक्ट आपको लगा के दिखाएंगे। तो आपने क्या करना है, शिमला मिर्चा टमाटर लगा लेना है, इससे आपकी गोभी जो है कॉलीफ्लावर गिरेगी नहीं। तो एक एक करके आपने पतली सरिया में आपने इसको खोस लेना है। तो आप देख सकते हैं, अगर आप रेस्टोरेंट होटल में बना रहे हैं तो आप अगर तंदूर में बना रहे हैं तो आपने पतली सरिया में इसी तरीके से खोस लेना है। अगर आप घर में बना रहे हैं तो आपने क्या करना है, कॉर्नफ्लावर बेसन डाल के फ्राई भी कर सकते हैं, डायरेक्ट तवे भी बना सकते हैं। अगर आपके पास स्टिक है या सीख है तो आप घर पे गैस के ऊपर भी स्टोन से भी बना सकते हैं। तो अब आप देख सकते हैं हमने पूरा गोभी को लगा लिया है सरिया में। अब इसको हम तंदूर में रोस्ट करेंगे। तो चार मिनट पहले हम रोस्ट करेंगे, उसके बाद फिर हम और दो से तीन मिनट रोस्ट करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा चार मिनट हो चुका है और बढ़िया तरीके से गोभी में कलर आ चुका है और बढ़िया तरीके से पक भी चुका है गोभी। अब इसमें हम बटर लगा रहे हैं, आप इसमें ऑयल देसी घी भी लगा सकते हैं। ऑयल लगाने के बाद आपने क्या करना है, तीन मिनट और पकाना है। जब आपके गोभी में बढ़िया तरीके से कलर आ जाए तब निकालना है आपको, कच्चीपन में आपने नहीं निकालना है। तो आप देख सकते हैं हमारा गोभी में बढ़िया तरीके से कलर आ गया, कितना बढ़िया दिखने में लग रहा है, बहुत ही बढ़िया इसका टेस्ट आएगा। आप एक बार ज़रूर बना के देखें। अब आपने क्या करना है, इसको प्लेटर में निकाल लेना है। तो हमारे पास सिजलर है तो हम सिजलर में निकाल लेंगे। सबसे पहले आपने सरिया को साफ कर लेना है, आपने जलना बिल्कुल भी नहीं है। सिजलर भी गर्म होता है, सरिया भी गर्म है, आपने केयरफुल रहना है। अगर आप घर में बना रहे हैं तो आप इसको प्लेट में निकाल सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। आपने सिजलर का यूज़ नहीं की नहीं करना है। तो हम रेस्टोरेंट होटल में बना रहे हैं इसलिए हम सिजलर में दे रहे हैं ताकि हमारी गोभी में स्मोक भी रहे और बढ़िया तरीके से खुशबू जाए। तो इसमें आपने क्या करना है, चाट मसाला थोड़ा सा बटर डाल देना है ताकि आपके स्मोक में खुशबू रहे और बढ़िया तरीके से गेस्ट के पास पहुंच जाए। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।